तेज रफ्तार इंडिगो कार पेड़ से टकराई एक की मौत चार घायल कानपुर सागर हाईवे में केडारी फाटक के समीब तेज रफ्तार कार पेड़ से जाटकराई घटना में एक की मौत हो गई जब की चार लोग गंभी रूप से घायल हो गए घायलों को यूपी हंड्रेट पुलिस द्वारा जिला अस्पताल में भरती कराया गया पुलिस ने शब का पंचनामा भर पोस्ट माटम को भेज दिया है मामला सदर कोतवाली छेतर का है मद्यप्रदेश के छतरपुर निवासी रजनीश अपनी पतनी गुंजा वा दो पुत्रियों आध्या अध्रिका के साथ अतर्रा शादी समारों में शमिल होने जा रहे थे गए थे बीती रात इंडिको कार में सवार होकर वापस लोट रहे थे उनके साथ कार में टीकमगर निवासी अवद बिहारी वा अनिरुद गंगेले भी सवार थे कि डारी पाटक के सामने कार का संतुलत बिगर जाने से वह पेड में जाटा कराई हाथसा इतना भीशड था कि कार के पर खच्चे उड़ गए कार में सवार सभी लोगों को कड़ी मशक्कत के बाद पुलिस ने बहार निकाला और एलाज के लिए ततकाल जिला स्पताल में भ होगा के पास एक्सिगेंट हो गया कार का घजना में एक बच्ची की मोत होगी है जब की बादी लोगों सब घायर है